इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने telegram channel में link button किस तरह से जो है ऐड कर सकते हो और उसका यूज़ कर सकते हो। सो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने टेलीग्राम को जो है ओपन कर लेना है। टेलीग्राम को ओपन करने के बाद अब गाइस आपको जो है यहाँ पे इस ब्लू टिक में क्लिक करना है। ब्लू टिक पे क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा न्यू चैनल। सो गाइस अब आपको इस न्यू चैनल पे क्लिक करके अपने लिए एक टेलीग्राम का चैनल बना लेना है। सो गाइस टेलीग्राम का चैनल बनाने के बाद अब आपको वापस आना है और फिर वापस आने के बाद अब आपको यहाँ सर्च बार में क्लिक करना है। सर्च बार में क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पे सर्च करना है बोट फादर। और गाइस बोट फादर सर्च करने के बाद अब आपको इस वाले बोट को जो है ओपन कर लेना है। इतना करने के बाद अब आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। अब आपको यहाँ पे इस स्टार्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। स्टार्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद अब आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस होगा। अब आपको यहाँ सबसे ऊपर न्यू बोर्ड पे जो है क्लिक करना है। न्यू बोर्ड पे क्लिक करने के बाद अब आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। अब आपको यहाँ पे अपने बोर्ड के लिए जो है एक अच्छा सा नाम सेलेक्ट करना है, तो मैं कर लेता हूँ। सो गाइस जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने जो है यहाँ पे अपने टेलीग्राम बोर्ड का नाम सेलेक्ट कर लिया है। अब आपको इस शेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इसको शेयर कर देना है। शेयर करने के बाद अब आपको यहाँ पे अपने बोर्ड का यूज़र नेम डालना है। और गाइस यूज़र नेम डालने के बाद आपको मेक श्योर करना है कि आपके यूज़र नेम के बाद जो है इस तरह से बोट लिखा हो। सो मैं वो कर लेता हूँ। सो गाइस जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने जो है अपना बोर्ड का यूज़र नेम डाल दिया है और गाइस मेरा जो बोर्ड है बनके तैयार हो गया है। सो अब आपको इस अपने बोर्ड के लिंक पे क्लिक करना है। बोर्ड के लिंक पे क्लिक करने के बाद अब आपका जो बोर्ड है वो स्टार्ट हो जाएगा। अब आपको इस स्टार्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। स्टार्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद अब आपको इन थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है। थ्री डॉट्स पे क्लिक करने के बाद गाइस आपको जो है इस बोर्ड की जो लिंक है उसको कॉपी कर लेना है। या गाइस आपको जो यहाँ प्रोफाइल को ओपन करना है और प्रोफाइल को ओपन करने के बाद अब जो है आपको इस लिंक को कॉपी कर लेनी है। इस लिंक को कॉपी करने के बाद अब आपका जो टेलीग्राम का चैनल है आपको उसको ओपन करना है। टेलीग्राम के चैनल को ओपन करने के बाद अब आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस होगा। अब आपको यहाँ पे अपनी प्रोफाइल पिक्चर पे क्लिक करना है। प्रोफाइल पे क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पे सो गाइस अब आपको यहाँ पे इस सब्सक्राइबर्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। सब्सक्राइबर वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ सबसे ऊपर ऐड सब्सक्राइबर्स पे क्लिक करना है। ऐड सब्सक्राइबर्स पे क्लिक करने के बाद हमने जो लिंक कॉपी की थी उसको आपको इस सर्च बार में पेस्ट कर देना है।
लिंक को पेस्ट करने के बाद हमने जो बोट बनाया था वो यहाँ पे आ गया है। अब आपको इस बोट को सेलेक्ट कर लेना है। बोट को सेलेक्ट करने के बाद अब आपको जो है इसको ऐड एज एडमिन कर देना है। आपको गाइस जो है इस बोट को एडमिन बना देना है। आपको यहाँ पे जो ऐड न्यू एडमिन वाला ऑप्शन है इसको ऑन कर देना है। इतना करने के बाद अब आपको इस राइट टिक वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। टिक वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद अब गाइस आपको जो बोट है वो एडमिन बन चुका है। अब अपने बोट को एडमिन बनाने के बाद अब आपको वापस से बोट फादर पे आना है। बोट फादर पे आने के बाद अब गाइस हमको जो यहाँ पे अपने बोट का टोकन मिला है, आपको इस टोकन को कॉपी कर लेना है। टोकन को कॉपी करने के बाद अब आपको वापस से अपने टेलीग्राम की होम स्क्रीन पे आना है। टेलीग्राम की होम स्क्रीन पे आने के बाद अब आपको यहाँ पे ऊपर सर्च बार में क्लिक करना है। सर्च बार में क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पे सर्च करना है कंट्रोलर बोट, और गाइस आपको जो है इस वाले कंट्रोलर बोर्ड को ओपन कर लेना है। कंट्रोलर बोर्ड को ओपन करने के बाद अब गाइस आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस होगा। आपको जो है यहाँ स्टार्ट पे क्लिक करके अपने कंट्रोलर बोर्ड को स्टार्ट कर लेना है।